किया है, अच्छे से कवर किया है, तो आप बहुत ही आसानी से इस एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, raghuvanshi classes में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों इस क्लास में हम लोग देखेंगे BSNL JTO lice JE to JTO जो स्पेशल रिक्रूटमेंट होने वाला है, special internal exam promotional exam होने वाले हैं, उसके बारे में दोस्तों देखेंगे।
और बात करें मैथमेटिक्स और साइंस की, तो दोस्तों मैथमेटिक्स और साइंस अगर आप क्लास टेन तक अच्छे से कर लेते हैं तो आप इस एग्ज़ाम में 120 प्लस बहुत ही आसानी से स्कोर कर सकते हैं।
दोस्तों इस क्लास में हम लोग देखेंगे जितने भी प्रीवियस ईयर के जेई टू जेटीओ एग्जामिनेशन हुए हैं bsnl में, उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखेंगे और उस क्वेश्चन पेपर से दोस्तों हम मैंने क्या किया है कि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के सारे क्वेश्चन निकाल के यहाँ पे रखा हुआ है।
अब दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर हम बात करें 40 नंबर की, तो दोस्तों आप यहाँ पे क्लियरली देखेंगे कि 40 नंबर जो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सेक्शन है आपका लैंग्वेज सेक्शन। जी हाँ दोस्तों, लैंग्वेज सेक्शन में हिंदी भाषा, अंग्रेजी भाषा तथा संस्कृत भाषा।
तो उस क्वेश्चन के माध्यम से दोस्तों हम लोग ये देखना चाहेंगे कि BSNL JE to JTO जो इंटरनल एग्जाम होता है उसमें डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उनका लेवल क्या है, कितने क्वेश्चन उसमें से रिपीट हुए हैं, वो सब कुछ दोस्तों हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं।
जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है, अगर ये यूपी का एग्जाम है तो वहाँ पे हिंदी को प्रायोरिटी दी जाएगी। बिल्कुल हिंदी यहाँ पे दोस्तों आपको टोटल 20 नंबर का पूछा जाएगा। अगर बात करें अंग्रेजी की, अंग्रेजी आपसे 10 नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे।
अभी दोस्तों मैंने डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का स्टार्ट किया है, ऐसे आगे चल के सभी सब्जेक्ट का मैं स्टार्ट करूंगा और उससे एक अपने को ये अंदाजा लगेगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं और कौन-कौन से किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उसका लेवल क्या है।
बात करें संस्कृत की, तो दोस्तों संस्कृत भी आपसे 10 नंबर का पूछा जाएगा, 20 प्लस 10 प्लस 10। अब इनको अगर डिटेल में देखें तो इन सभी सब्जेक्ट से, जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत, इसके दोस्तों व्याकरण पूछे जाएंगे और अपठित गद्यांश से क्वेश्चंस आते हैं, जहाँ पे जिसमें आपको कुछ गद्यांश दे दिए जाएंगे और पद्यांश दे दिए जाएंगे, जिससे आपको क्वेश्चंस के आंसर देने रहेंगे।
मेरा मेन मोटिव दोस्तों यही है। तो दोस्तों मैं आपको ले चलते हैं। सबसे पहले आप लोगों को मैं बता दूं यहाँ पे कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और BSNL JE to JTO promotional exam के लिए तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि मेरे चैनल पे आपको मैं वीडियो के माध्यम से और व्हाट्सएप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में सारे नोट्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करने वाला हूं और कर भी रहा हूं।
वो आपको इंग्लिश में भी मिल जाएगा, हिंदी में भी मिल जाएगा और संस्कृत में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों टोटल लैंग्वेज सेक्शन की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे आपको 40 नंबर आपको लैंग्वेज सेक्शन से आपको देखने को पेपर में मिलेगा।
तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अगर आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हुए हैं तो लिंक में डिस्क्रिप्शन है, वहां पे जाकर के भी जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप पे भी जाकर के जुड़ सकते हैं।
और दोस्तों अगर आप क्लास 10 तक के सारे ई बुक्स बहुत ही आसानी से अगर कवर कर सकते हैं, या फिर जो लेक्चर आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं, अगर आप उसको भी फॉलो करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से 35 plus score कर सकते हैं इस लैंग्वेज सेक्शन में।
तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे क्लियरली देख सकते हैं कि डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स से पहला क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है किस एग्जामिनेशन में 2013 के BSNL JE to JTO JTO lice examination में पहला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि A bar B bar A bar B bar dot C bar equals to D represent, ये क्या रिप्रेजेंट करता है।
और अगर दोस्तों आप बहुत ही आसानी से और सिंसियरली अगर इसको पढ़े पढ़ेंगे तो आप 40 में से 40 भी स्कोर कर सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा इस लैंग्वेज सेक्शन में।
सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसा कि आपको पता होगा कि अगर ऑर गेट का लॉजिकल एक्सप्रेशन देखा जाए तो A plus B equals to Y, इसका कुछ मतलब आउटपुट आता है।
अब अगर दोस्तों बात करें अगले सब्जेक्ट की, तो साइंस। जी हाँ दोस्तों, विज्ञान सेक्शन से आपको 10 नंबर के क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे।
अब अगर इसी ऑर गेट को, यानी कि दोस्तों ऑर गेट का कॉम्प्लीमेंट कर ले, इसका कॉम्प्लीमेंट कर ले तो ये दोस्तों क्या बन जाता है, अभी दोस्तों ये क्या है, ऑर गेट है, ठीक।
दोस्तों साइंस में आपको बहुत ही डिटेलिंग में नहीं जाना है। अगर आप जनरल स्टडीज़ का देखें या फिर 10th लेवल तक के साइंस के आ, आप बुक्स को देखे होंगे, अगर आप पढ़े होंगे, तब भी आप 10 नंबर में से 8 प्लस बहुत ही आसानी से स्कोर कर सकते हैं।
अगर इसका कॉम्प्लीमेंट कर दे यानी आगे एक इन्वर्टर लगा दे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये इक्विवेलेंट हो जाएगा ए बार डॉट बी बार।
और अगर इस विज्ञान को थोड़ा डिटेल में देखें, साइंस सेक्शन को थोड़ा डिटेल में देखें, तो दैनिक जीवन में विज्ञान, आपके दैनिक दिनचर्या में विज्ञान की क्या-क्या उपयोगिता है उसके बारे में भी क्वेश्चंस आएंगे।
ये डिमॉर्गन्स थ्योरम से, डिमॉर्गन्स थ्योरम से आपने ये देखा, ये गेट अभी क्या हो गया दोस्तों, ये गेट हो गया नॉर गेट। क्या हो गया दोस्तों, नॉर गेट हो गया। नॉर गेट का जो लॉजिकल एक्सप्रेशन हो जाएगा दोस्तों ए बार डॉट बी बार, ये दो इनपुट के लिए रहेगा।
जैसे अगर दैनिक जीवन की बात करें दोस्तों, आप सुबह उठते हैं, आपको सूर्य दिखाई देता है, सूर्य में किस किस तरह के रिएक्शंस होते हैं।
वही अगर तीन इनपुट हो गया दोस्तों तो ए बार dot B bar dot C bar.
और बाकी सारे जो जैसे कि गति, बल, ऊर्जा, आप जैसे ही उठते हैं, उठने के बाद सोने तक क्या-क्या विज्ञान की उपयोगिता है आपके जीवन में, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जा सकते हैं।
ये दोस्तों क्या हो गया, logical expression of NOR gate हो गया, ठीक, नॉर गेट हो गया। तो यहाँ पे ये एक्सप्रेशन जो बता रहा है ये किसका लॉजिकल एक्सप्रेशन बता रहा है, नॉर गेट का लॉजिकल एक्सप्रेशन बता रहा है। और अगर नैंड गेट की बात करें तो दोस्तों एंड गेट का लॉजिकल एक्सप्रेशन क्या होता है, ए डॉट बी होता है।
जैसे आप पानी पीते हैं उसके बारे में, उसमें भी विज्ञान है। हवा है उसमें भी विज्ञान है, हमारे सराउंडिंग एनवायरनमेंट सब में विज्ञान है, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको यहाँ से पूछे जा सकते हैं।
इसका कॉम्प्लीमेंट ले ले तो ये क्या हो जाएगा, नैंड हो जाएगा। तो कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे तो ए बार प्लस बी बार, ये किसका हो गया, नैंड गेट का, ठीक।
अगला पार्ट देखिए दोस्तों, तो गति, बल और ऊर्जा, दूरी, प्रकाश, ये सब सारे सब्जेक्ट्स के जो लेसन्स हैं उसके नाम दिए गए हैं।
तो एंड का नैंड कैसे, एंड का आपने पहले ही बताया ए डॉट बी दो इनपुट के लिए। अब एक्सॉर गेट की बात करें दोस्तों तो एक्सॉर गेट का क्या हो जाता है, ए एक्सॉर बी, जो इक्विवेलेंट हो जाता है किसके, A bar B plus A B bar, ठीक।
ये सारे दोस्तों मैं बहुत ही आसानी से, बहुत अच्छे से अपने चैनल पे आप लोगों के लिए कवर कराने वाला हूँ। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर में और दूसरे स्टेट में इस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसके बारे में भी दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा और उसका भी प्रैक्टिस मैं आप लोगों को अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से कराऊंगा कि प्रीवियस ईयर में किस टॉपिक से कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे और दूसरे स्टेट यानी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और भी जितने भी दूसरे स्टेट्स हैं उसमें उस स्टेट में टीचर्स की वैकेंसी के लिए किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे वो भी दोस्तों मैं आप लोगों के इस चैनल पे कराऊंगा।
ये एक्सॉर गेट, इसको डिटेल से आगे देखेंगे और मैंने क्लास में भी बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। तो यहां से दोस्तों इस क्वेश्चन का क्वेश्चन का लेवल इजी टू मॉडरेट है, आप बहुत ही आसानी से ऐसे क्वेश्चंस का आंसर कर सकेंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों जो ये है, NAND gate is called universal gate because. NAND gate को हम यूनिवर्सल गेट कहते हैं, किस लिए कहते हैं उसके बारे में दोस्तों हम लोग डिस्कस करना चाहेंगे। दोस्तों ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और मैंने जैसा कि जब मैं पेपर बना रहा था, ये जब क्वेश्चन छाट रहा था, तो दोस्तों ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुए हैं।
आगे दोस्तों देखें तो ध्वनि चैप्टर से जीवों की दुनिया, मानव शरीर, स्वास्थ्य, स्वच्छता एवं पोषण, पर्यावरण एवं प्राकृतिक संसाधन, पदार्थ एवं पदार्थ की अवस्थाएं, अम्ल क्षार एवं लक्षण, धातु पदार्थ।
ये NAND gate is called universal gate because, क्यों इसको यूनिवर्सल गेट कहते हैं, तो चलिए हम थोड़ा सा और डिटेल से देख लेते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है तो इसके बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं बात आपको बता दूं कि जो लॉजिक गेट्स होते हैं वो बेसिकली तीन प्रकार के लॉजिक गेट्स होते हैं।
आप दोस्तों अगर देखेंगे ये जो टोटल विज्ञान का पोर्शन है 10 नंबर का जो पूछे जाने वाला है, ये अगर 10 तक के आप सब्जेक्ट को कवर करेंगे तो आप बहुत ही आसानी से इसमें 8 प्लस मार्क कवर कर सकते हैं।
कितने प्रकार के दोस्तों? तीन प्रकार के लॉजिक गेट्स होते हैं, basic logic gates, basic logic gates और universal logic gate and special purpose logic gate या अर्थमेटिक लॉजिक गेट, इसको भी आप बोल सकते हैं।
अब दोस्तों अगर बात करें जो लोगों को काफ़ी टफ लगता है गणित सेक्शन।
स्पेशल पर्पस जो बेसिक लॉजिक गेट्स दोस्तों होते हैं वो and and basic logic gates है और बेसिक लॉजिक गेट्स है और नॉट बेसिक लॉजिक गेट्स है, ठीक।
जी हाँ दोस्तों, अगर आप साइंस, साइंस बैकग्राउंड से हैं, आपने मैथमेटिक्स ट्वेल्थ या आगे तक किया है, बीएससी वगैरह किया है, तो आपके लिए तो गणित का सेक्शन ईजी लग सकता है, लेकिन उनके लिए जो गणित टेंथ के बाद ही छोड़ दिए हैं उनके लिए थोड़ा सा गणित थोड़ा सा हार्ड पड़ता है।
इसको बेसिक लॉजिक गेट्स दोस्तों इसलिए बोला जाता है क्योंकि इससे जो बेस, बेसिक जो लॉजिक एक्सप्रेशंस होते हैं वो इससे आप बना सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं आप लोगों को अपने चैनल पे क्लास 6 से लेकर के, जी हाँ दोस्तों, क्लास 6 से लेकर के 10वीं तक के गणित के बुक्स और उसमें से छांट के एकदम बेसिक लेवल से मैं अपने चैनल पे आप लोगों को स्टार्ट करने वाला हूं, ताकि जिन्होंने गणित लगभग 5-6 साल पहले छोड़ दिया है, गणित पढ़ना छोड़ दिए हैं 5-6 साल पहले, उनको भी मैं समझाने की कोशिश करूंगा अपने चैनल पे videos के माध्यम से, क्लासेस के माध्यम से।
जैसे कि एंड से ए डॉट बी बना सकते हैं और से ए प्लस बी बना सकते हैं, और अगर कॉम्प्लीमेंट लेना है तो ये बना सकते हैं नॉट गेट से। बट अगर यूनिवर्सल गेट की बात करें तो नॉर और नैंड यूनिवर्सल गेट होते हैं क्योंकि इस गेट की मदद से आप कोई भी लॉजिकल एक्सप्रेशन बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, NAND and NOR gate are called universal gate just because you can make any type of logical expression or logic gate with the help of these two gates, that's why it is called universal gate.
क्लास 6 लेवल की बुक्स को मैं पिकअप करूंगा, उसमें से टॉपिक्स को लूंगा और कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कैसे एग्जाम्स में आपको मिलेंगे, दूसरे स्टेट में कैसे नैंड और नॉर को यूनिवर्सल गेट कहा जाता है।
ये इसीलिए यूनिवर्सल गेट कहा जाता है क्योंकि इससे कोई भी लॉजिकल एक्सप्रेशन आप बना सकते हैं, इसलिए इसको दोस्तों क्या कहा जाता है, क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो सब लेकर के दोस्तों मैं अपने चैनल पे आप लोगों को समझाऊंगा और बताने की कोशिश करूंगा।
अब अगर नॉर का देखें तो दोस्तों जो और गेट की लॉजिकल सर्किटरी होती है, इसके सामने आप क्या कर दीजिए, एक इन्वर्टर लगा दीजिए, तो ये इक्विवेलेंट हो जाता है नॉर गेट के।
और अगर आप मेरे लेक्चर्स को फॉलो करते हैं तो आप बहुत ही आसानी से 20 में से 20 भी स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके जो क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी बेसिक होते हैं, बहुत ज़्यादा आप डिटेल में इसके क्वेश्चंस को नहीं देखेंगे।
किसके इक्विवेलेंट? इक्विवेलेंट नॉर गेट के। सेम दोस्तों नैंड गेट की बात करें तो एंड गेट लीजिए, एंड गेट के सामने एक इन्वर्टर लगा दीजिए, ये इक्विवेलेंट किसके हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा नैंड गेट के इक्विवेलेंट।
अगर आपका बेसिक क्लियर है, थोड़ा सा अगर आप उससे मीडियम लेवल पे आएंगे तो आप इन सारे क्वेश्चंस को कर लेंगे।
तो ये दोनों जो गेट्स हैं दोस्तों नैंड और नॉर, ये होते हैं यूनिवर्सल गेट, क्योंकि इस गेट की मदद से आप कोई भी लॉजिकल एक्सप्रेशन बना सकते हैं।
जैसे कि अंकीय क्षमता, गणितीय संक्रियाएं, दशमलव, स्थानीय मान, भिन्न, ब्याज, लाभ हानि, प्रतिशत, विभाज्य, गुणनखंड, एकिक नियम, सामान्य बीजगणित, क्षेत्रफल, औसत, आयतन, अनुपात,
स्पेशल पर्पज गेट दोस्तों इसलिए इसको कहा जाता है, तीसरा जो कैटेगरी है स्पेशल पर्पज गेट, क्योंकि ये जो गेट्स हैं ये कोई स्पेशल पर्पज के लिए ही डिजाइन किए गए हैं।
सर्वसमिकाएं और सामान्य ज्यामिति और सामान्य सांख्यिकी से क्वेश्चन दोस्तों आपको मिल जाएंगे।
जैसे कि आपने आ, कभी सीढ़ियों पे देखा होगा, स्टेयर के स्विच आपने देखा होगा, तो जब आप सीढ़ी पे चढ़ते हैं तो आपके पास एक ऐसी स्विच होती है कि यहाँ पे अगर कोई एक बल्ब है, यहाँ पे अगर दोस्तों एक कोई बल्ब है, तो आप ये चाहते हैं कि ये जो स्विच है यहाँ से भी ऑन ऑफ हो जाए और यहाँ से भी ऑन ऑफ हो जाए।
20 नंबर के क्वेश्चंस आपको गणित सेक्शन के सुपर टेट एग्जाम में मिलने वाले हैं। अब दोस्तों अगर बात करें पर्यावरण एवं समा सामाजिक अध्ययन की, तो दोस्तों आप देख सकते हैं पे कि पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन से आपको 10 नंबर आपके पेपर में मिलने वाले हैं।
तो ऐसे केस में जो हम स्विच यूज करते हैं या जो गेट्स यूज करते हैं, एक्सॉर या एक्सनॉर गेट यूज करते हैं, इसलिए दोस्तों इसको क्या बोला जाता है, स्पेशल पर्पज गेट्स, या फिर इसे दोस्तों स्टेयर केस स्विच भी बोला जाता है।
जी हाँ दोस्तों, 10 नंबर के क्वेश्चंस आपको पेपर में मिलने वाले हैं, जिसमें आप देख सकते हैं पृथ्वी की संरचना, नदियां, पर्वत। आप इसको जियोग्राफी कैटेगरी में भी डाल सकते हैं कि ये जियोग्राफी आप इसको समझ सकते हैं कि पृथ्वी की संरचनाएं, नदियां, पर्वत, महाद्वीप, महासागर व झील, प्राकृतिक संपदा, अक्षांश और देशांतर रेखाएं, इन सब के बारे में या अक्षांश और देशांतर के बारे में, सौरमंडल, भारतीय भूगोल, मतलब आप देख सकते हैं ये पूरा जियोग्राफी सेक्शन ही है।
ये गेट एग्जामिनेशन में पूछा गया है, तो यहाँ पे भी दोस्तों ओरली पूछ सकते हैं, थ्योरेटिकली इस क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। तो आपने यहाँ पे दोस्तों देखा, तो अब अगले क्वेश्चन पे देखते हैं, NAND gate is called is universal gate because, इसको दोस्तों यूनिवर्सल गेट क्यों कहा जाता है, क्योंकि इट इज या फिर all logical function can be realise using NAND gate alone.
तो environment में से आपको 10 नंबर के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में दोस्तों देखने को मिल जाएंगे।
मतलब सिर्फ और सिर्फ नैंड गेट की मदद से आप बहुत ही आसानी से सारे लॉजिकल एक्सप्रेशन का इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं, इसलिए इसको दोस्तों क्या बोला जाता है, यूनिवर्सल गेट बोला जाता है।
अब अगर दोस्तों बात करें आगे तो आप देख सकते हैं कि शिक्षण कौशल, शिक्षण कौशल से दोस्तों आप देखेंगे कि 10 नंबर आपको शिक्षण कौशल से भी देखने को मिल जाएगा।
अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें यहाँ पे Boolean simplified form of Boolean expression, simplified form of Boolean, ये एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है और उसको बोला जा रहा है कि आप इसको सिंप्लीफाई करिए।
जी हाँ दोस्तों, शिक्षण कौशल से 10 नंबर के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। और अगर बात करें आगे तो बाल मनोविज्ञान, दोस्तों बाल मनोविज्ञान से आपको टोटल 10 नंबर के क्वेश्चंस एग्जाम्स में देखने को मिल जाएंगे।
आप इसको दोस्तों क्या करिए, सिंप्लीफाई करिए। दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं कि हम सिंप्लीफाई करते क्यों हैं या बुलियन एक्सप्रेशन होता क्या है और उसको हम सिंप्लीफिकेशन क्यों करते हैं और किन किन मेथड से हम उसका सिंप्लीफिकेशन कर सकते हैं।
अगर आप मेरे चैनल, मैं ये सारे जितना भी सिलेबस है अपने चैनल पे प्लेलिस्ट के माध्यम से, वीडियोस के माध्यम से पूरा एकदम कैटेगराइज कर दूंगा कि शिक्षक कौशल की वीडियो अलग कर दूंगा, बाल मनोविज्ञान की अलग कर दूंगा।
ठीक, अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि सिंप्लीफिकेशन या बुलियन अगर कोई लॉजिकल एक्सप्रेशन है उसका दोस्तों हम सिंप्लीफिकेशन इसलिए करते हैं, सिंप्लीफिकेशन इसलिए करते हैं कि नंबर ऑफ लॉजिक गेट्स क्या हो जाए, रिड्यूस हो जाए और जो उससे हीट निकले वो रिड्यूस हो जाए और प्रोपोगेशन डिले, प्रोपोगेशन डिले वो भी क्या रिड्यूस हो जाए।
और कुछ दोस्तों आप देखेंगे एक दूसरे से रिलेटेड भी रहेंगे। जैसे अगर हम बात करें शिक्षक शिक्षण कौशल की और बाल मनोविज्ञान की, तो आप अगर इसे साथ में पढ़ेंगे तो काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकेंगे। और लगभग दोनों रिलेटेड ही रहते हैं कि मतलब आप किस तरह से बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आप में पढ़ाने की क्षमता या एक पर्टिकुलर आपको डिसीजन लेना होगा तो आप कैसे करेंगे, ये आपको शिक्षण कौशल में मिलेगा।
ऐसे कुछ और कॉस्ट, सर्किट की जो कॉस्ट है वो भी क्या हो जाए दोस्तों, रिड्यूस हो जाए। इसलिए दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, उसका बुलियन एक्सप्रेशन को क्या करते हैं, उसको हम मिनिमाइज करते हैं।
अब बाल मनोविज्ञान भी आपको यहाँ पे दोनों को अगर कंबाइन करके पढ़ेंगे तो काफ़ी अच्छे से और काफ़ी आसानी से आप 20 में से अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं।
ये चीजें पूछी जा सकती है कि मिनिमाइजेशन क्यों करते हैं। अब दोस्तों कई सारे मिनिमाइजेशन टेक्निक्स होते हैं, कई सारे दोस्तों मिनिमाइजेशन टेक्निक्स होते हैं।
दोस्तों ये सारे स्कोरिंग सब्जेक्ट हैं, आप अगर ध्यान से इसे पढ़ते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं तो आप इसमें अच्छा नंबर स्कोर कर हैं।
एक तो जैसे कि अपना एक बुलियन एल्जेब्रा ही है आपका, बुलियन एल्जेब्रा एक है। बुलियन एल्जेब्रा जनरली दोस्तों अगर चार लॉजिकल आ, चार वेरिएबल्स हो तो वहां तक बुलियन एल्जेब्रा अच्छे से काम कर जाता है, आप इजीली उसको क्या कर सकते हैं, मिनिमाइज कर सकते हैं।
अब अगर दोस्तों बात करें अगले सब्जेक्ट की, तो दोस्तों आप देख सकते हैं सामान्य ज्ञान। जी हाँ दोस्तों, सामान्य ज्ञान से आपको 30 नंबर का क्वेश्चन मिल जाएगा आपके पेपर में।
अगला दोस्तों है के मैप। के मैप की मदद से दोस्तों आप मैक्सिमम चार से पांच चार से पांच वेरिएबल के जो एक्सप्रेशन है उसका आप मिनिमाइजेशन कर सकते हैं।
जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको भी पता होगा सामान्य ज्ञान अगर हम देखें तो जनरल नॉलेज या जनरल स्टडी एक पूरा समुद्र है।
लेकिन जब एक्सप्रेशन बढ़ जाते हैं, जैसे पांच से ऊपर चले गए, तब आप क्या यूज करेंगे?
इसमें कोई भी गारंटी नहीं कर सकता कि आपको सारे क्वेश्चंस हमारे पढ़ाए हुए आपको एग्जामिनेशन में मिल जाएंगे।
उस केस में दोस्तों टेबुलेशन मेथड का यूज किया जाता है, टेबुलेशन मेथड का यूज किया जाता है।
आप जितना ज़्यादा इससे पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आप इसमें स्कोर कर सकते हैं।
तो दोस्तों ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि K map is best suitable for what variables, मतलब कितने वेरिएबल्स तक के मैप अच्छा सुटेबल है, बुलियन एक्सप्रेशन कितने वेरिएबल्स तक अच्छे से सुटेबल है।
कोई एक फिक्स नहीं है कि हाँ ये बुक पढ़ के जाएं तो हम 30 में से 30 इसमें स्कोर कर सकते हैं। आप 30 में से 30 बिल्कुल स्कोर कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी एक चैनल से या किसी एक प्लेटफॉर्म से आप पढ़ें और 30 में वहीं से ये गारंटी रहे कि आपको पूरे क्वेश्चन वहाँ से मिल जाए, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन तो आपको आपको देखने को मिल सकते हैं।
दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, जो मैं अभी यहाँ पे आपको बता रहा हूं ये सब कुछ दोस्तों आपको अगर देखेंगे तो मेरे क्लास पे, यहाँ पे अगर ये मेरा यूट्यूब चैनल raghuvanshi classes है, यहाँ पे दोस्तों आएंगे तो मैंने लगभग लगभग सारे क्लासेस यहाँ पे कवर किए हुए हैं डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के, और दूसरे भी सब्जेक्ट के सारे क्लासेस आपको दोस्तों यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे।
दोस्तों बात करें
दोस्तों मैंने उनका प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है, उसमें भी जाकर के जो मैं अभी आपको यहाँ पे ये क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन कर रहा हूं, आप अगर यहाँ पे मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन में आएंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको लगभग लगभग सारे सब्जेक्ट जैसे एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स, Electronics Device और फिर सभी इलेक्ट्रॉनिक्स की classes, microprocessor classes, measurement classes, और दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के भी क्लासेस आपको यहाँ पे दोस्तों देखने को मिल जाएंगे।
दस किलो मैंगो सिर्फ दो सौ निन्यानवे में चाहिए तो अभी इस लिंक पर क्लिक करें।
जी हाँ दोस्तों, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के भी क्लासेस आपको देखने को मिल जाएंगे। इतने पूरे क्लासेस हैं, आप एक बार इस क्लास को पूरा देखिए, उसके बाद जो मैं ये क्वेश्चन करा रहा हूं उसको देखिए, आप बहुत ही आसानी से सारे क्वेश्चंस का आंसर दे सकेंगे।
ऐसी फर्जी स्कीमें बनाते हैं स्कैमर, इसलिए किसी भी अनजान लिंक पर क्लिक ना करें और अपनी बैंक डिटेल्स कभी शेयर ना करें। इंटरनेट सेफ्टी के लिए रहो दो कदम आगे।
जी हाँ दोस्तों, बहुत ही आसानी से सारे क्वेश्चंस का आंसर आप दे सकेंगे, क्योंकि मैंने क्लासेस को बहुत ही अच्छे से कवर किया है।
Log on to Google safety centre.
तो ये जो मैं बता रहा हूँ कि नैंड गेट क्यों यूनिवर्सल गेट है, उसको पूरा डिटेल से पूरे क्लास वहां पे प्रेजेंट है। और क्योंकि दोस्तों आपको भी पता होगा जेटीओ लाइस में आपको 30% सेक्शनल मार्क्स लाना है और ओवरऑल 37% मार्क्स लाना है क्वालिफ-, क्वालिफाई करने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, एग्जाम गुरु में आपका स्वागत है।
उसके बाद दोस्तों मेरिट लिस्ट बनेगा।
दोस्तों आज की क्लास में मैं स्टार्ट करने वाला हूँ।
तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे तो मैं लगभग लगभग सब कुछ कवर किया हूँ, जैसे binary to decimal conversion, सभी कन्वर्जन टेक्निक्स बहुत ही अच्छे से मैं कोशिश किया हूं यहाँ पे कराने के लिए।
4 bits equals to 1 nibble and 8 bits equals to 1 byte. अब दोस्तों इसमें क्या होगा, 1 1 0 मीन्स 6 को ऐड करते हैं, 6 को हम ऐड करते हैं।
तो एक बार आप जाकर के मेरे सारे क्लास आप जरूर देखिएगा, उसके बाद आइए आप यहाँ पे इस लेक्चर को देखिए, आप सारे क्वेश्चंस का आंसर खुद से और बहुत आसानी से कर सकेंगे।
कोई अगर इनवैलिड बीसीडी है तो
अब दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे simplified form of Boolean expression, मैं आशा करता हूं कि आप, मैंने यहाँ पे मेन चीज जो आपको बताया कि क्यों इसको सिंप्लीफाई करते हैं, उसको मिनिमाइज करने का क्या जरूरत पड़ जाती है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे बताया कि नंबर ऑफ गेट्स रिड्यूस हो जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे दोस्तों देखें अगर तो A plus B bar plus A bar B, अगर यहाँ पे दोस्तों देखें तो ये एक्सप्रेशन क्या है, एक्सप्रेशन है A plus A plus B bar plus A bar B into C. ये एक्सप्रेशन है, इसको मिनिमाइज करने के लिए बोला जा रहा है। A plus B bar plus A bar C. अब दोस्तों अगर इसको हमें रियलाइज करना है तो यहां से दोस्तों ए आ जाएगा और यहां से दोस्तों क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। इन्वर्टर से पास होगा तो यहाँ पे हमें बी बार मिल जाएगा। और यहाँ से अगर दोस्तों बात करें फिर से ये ए और ये इन्वर्टर से पास हुआ तो ए बार मिल गया और यहाँ से दोस्तों क्या मिल गया, बी मिल गया। इन दोनों का एंड करेंगे तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, ए बार बी मिल जाएगा। और यहाँ से दोस्तों हमें क्या मिल रहा है, बी बार मिल रहा है और ये ए यहाँ से जा ही रहा है। अब इन तीनों को दोस्तों क्या करेंगे, अगर हम और से पास करेंगे, इन तीनों को दोस्तों किससे पास करेंगे, और से पास करेंगे तो हमें ये इतना एक्सप्रेशन आउटपुट पे मिलेगा और इस और के आउटपुट को इधर हम सी से एंड कर देंगे तब दोस्तों हमें फाइनल आउटपुट मिल जाएगा। जी आप क्लियरली इस चीज को देख रहे होंगे। अब दोस्तों मिनिमाइजेशन हम यहाँ पे क्यों करेंगे, आप यहाँ पे देखें कि एक गेट से एक, एक दो तीन चार पांच, इतने सारे गेट्स यूज हुए हैं। जब आप इसको मिनिमाइज करेंगे तो इसका फाइनल आंसर दोस्तों क्या आ जाएगा, सी बार इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे इस पूरी सर्किट को आप सिर्फ ऐसे मिनिमाइज कर सकते हैं, सिर्फ आप ऐसे मिनिमाइज कर सकते हैं, ऐसे एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं इतने गेट्स को आपने क्या कर दिया, कम कर दिया, सिर्फ एक गेट का यूज यहाँ पे जरूरत पड़ी। तो अब इससे क्या हुआ, सिर्फ आपको एक आईसी, ये पूरा एक्सप्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए सिर्फ एक आईसी की जरूरत पड़ी। तो एक आईसी की जरूरत पड़ी तो आपकी कॉस्ट, कॉस्ट क्या हो गई, कम हो गई, कॉस्ट कम हो गई, प्रोपगेशन डिले कम हो गया और सर्किट जो आईसी हीट डिसिपेट करेगा वो भी कम हो गया और आप देख रहे हैं उसका जो स्पीड है वो भी बढ़ जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों जनरली हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे इसका बुलियन एक्सप्रेशन को उसको मिनिमाइज करते हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो सी बार हो जाएगा। आप बुलियन एक्सप्रेशन को मिनिमाइजेशन कैसे करते हैं बहुत ही अच्छे से मैंने अपनी क्लास में कवर कराया है, एक बार आप जाकर के वहां पे जरूर देखिएगा। अगला दोस्तों, how many truth table can be made from one function table. One function, अगर एक कोई फंक्शन है तो उससे कितने आप ट्रूथ टेबल बना सकते हैं। तो इसका जो दोस्तों फॉर्मूला होता है two to the power N इसका फॉर्मूला होगा, जहां एन क्या है, वेरिएबल्स है, यहाँ पे कितने हैं, वन है, तो इस पे वन की वैल्यू रख दीजिए, आउटपुट क्या हो जाएगा टू। अगर यही दो वेरिएबल्स होते तो two to the power two equals to चार ट्रूथ टेबल बनेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा टू।
अब दोस्तों अगला ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, ये काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामिनेशन में रिपीट हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इससे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर में ये जो parallel conversion type analog to digital converter होता है, इससे बेसिकली दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इससे बेसिकली दोस्तों दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो काफी कई बार रिपीट होते हैं। पहला क्वेश्चन ये पूछा जाता है, which of the following is fastest analog to digital converter. सबसे fastest analog to digital converter कौन होता है? तो दोस्तों सबसे fastest analog to digital converter जो होता है ये parallel type analog to digital converter होता है। अब इसमें कितने नंबर ऑफ कन्वर्टर यूज होते हैं, तो इसका जो दोस्तों फार्मूला होता है two to the power n minus one. ये नंबर ऑफ कंपैरेटर इसमें यूज होते हैं, इतने नंबर ऑफ कंपैरेटर इसमें यूज होते हैं। तो यहाँ पे n की वैल्यू क्या है दोस्तों, आठ है, तो two to the power eight minus one equals to दोस्तों हो जाएगा टू फिफ्टी फाइव। जी हाँ दोस्तों टू फिफ्टी फाइव। अब मैं आपको बता दूं कि ये मैंने जितने भी एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर्स होते हैं उसको दोस्तों मैंने बहुत ही अच्छे से क्लास नंबर 31 में कवर किया है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पे दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे पैरेलल कंपैरेटर टाइप अगर यहाँ पे आप देखिए तो कितने कंपैरेटर रिक्वायर्ड होते हैं, two to the power n minus one comparator required होते हैं, इतने रजिस्टर यूज होते हैं।
अब यहाँ पे टोटल एट रेजिस्टेंस है। यहाँ पे एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर में सिर्फ और सिर्फ एक क्लॉक पल्स की ज़रूरत पड़ती है।
ये सब क्वेश्चन डायरेक्टली इससे पूछे जाते हैं। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि एक बार जाकर के आप मेरे सभी क्लासेस को जरूर देखिए, आप ऐसे क्वेश्चंस का आंसर बहुत ही आसानी से और खुद से दे सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही आसानी से और खुद से ऐसे क्वेश्चंस का आंसर आप दे सकेंगे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the decimal equivalent of the hexadecimal number E five is, question number fifty six, question number 56, the decimal equivalent of hexadecimal number E five is.
कर जाते हैं तो समझने की कोशिश करें, ना कि आप फालतू कमेंट करें कि सर आपको ऐसा, मैं भी एक इंसान हूँ आप जैसा हूँ, तो थोड़ा बहुत गलती हो ही जाती है, तो उसको अगर अवॉइड कर सकते हैं तो प्लीज़ अवॉइड करने की।
E five कोई हेक्साडेसिमल नंबर है, उसका डेसिमल इक्विवेलेंट क्या होगा? ई फाइव दोस्तों क्या है, एक कोई हेक्साडेसिमल नंबर है ई five.
तो अगर successive approximation type analog to digital converter की बात करें तो ये भी एक डिजिटल कन्वर्टर है जिसमें डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर यूज होता है।
E five कोई हेक्साडेसिमल नंबर है तो मतलब इसका बेस क्या हो जाएगा, 16 हो जाएगा। बेस इसका दोस्तों 16 हो जाएगा। तो इसका हमें डेसिमल इक्विवेलेंट निकालना है।
ये भी एक एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर है जिसमें डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर यूज होता है।
ये सब कुछ दोस्तों मैंने बहुत ही अच्छे से अपने I think पहले क्लास में ही कवर कराया है, आप एक बार जाकर के जरूर देखिएगा, फिर भी मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ।
इस इससे रिलेट करके मैंने इसका नाम भी क्या बता दिया था, सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन टाइप। लेकिन नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ रैम्प टाइप है और counter type analog to digital converter है जिसमें two to the power n minus one clock pulse required होता है टोटल कन्वर्जन के लिए।
अगर दोस्तों कोई भी नंबर हो, अगर जैसे कोई भी नंबर सिस्टम है, मान लीजिए B naught, B one, B two and B three, उसका बेस, उसका बेस मान लीजिए, आ, उसका बीस बेस मान लीजिए इधर आ, ए है, ठीक, उसका बेस अगर ए है तो इसमें दोस्तों जनरली इसका कन्वर्जन डेसिमल में ऐसे होता है कि ये हो जाएगा B naught multiplied by A to the power zero plus B one multiplied by A to the power one plus B two multiplied by A to the power two plus B three multiplied by A to the power three and so on, ऐसे होता है।
और फ्लैश टाइप में कितने conversion, नो क्लॉक पल्स, या फिर आप कह सकते हैं उधर जो एक प्योरिटी इनकोडर में लग रहा है एक क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होती है, तो फ्लैश टाइप सबसे फास्टेस्ट है। और अगर आप सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन टाइप की बात करें तो इसमें भी दोस्तों डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर की ज़रूरत पड़ती है। इसको ring counter is use to set the base, इसमें रिंग काउंटर की ज़रूरत पड़ती है। किस काउंटर की दोस्तों, रिंग काउंटर की ज़रूरत पड़ती है। इस पॉइंट को आप याद देखिएगा कंट्रोल सर्किट भी यूज होती है। In successive approximation type analog to digital converter ring counter will be present to successively set the base.
ठीक, ऐसा इसका decimal equivalent होता है। अब अगर दोस्तों बात कर ले यहाँ पे इसका डेसिमल इक्विवेलेंट ऐसा दोस्तों होता है।
Ring counter क्या करता है दोस्तों, आपको जैसा कि काउंटर में मैंने बताया था कि यहाँ पे रिंग काउंटर की जरूरत पड़ती है।
फिर अगर देखें तो अब यहाँ पे क्या दिया हुआ दोस्तों, ई फाइव इसका बेस सिक्सटीन दिया हुआ है, ई फाइव इसका बेस सिक्सटीन दिया हुआ है, ये इक्विवेलेंट हो जाएगा five into sixteen इसका बेस है कि power zero plus E, E बोले तो यहाँ पे यहाँ पे चौदह, fourteen multiplied by sixteen to the power zero.
तो यहाँ पे जो टोटल क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होती है वो एन क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड पड़ती है। In successive approximation type analog to n clock pulse required for n bit conversion. N bit conversion के लिए कितने क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होती है दोस्तों, एन क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होती है। जैसे कि आपने काउंटर टाइप में देखा, अगर एन बिट है तो वहाँ पे two to the power n minus one clock pulse की रिक्वायर्ड होती थी।
अब दोस्तों मैंने यहाँ पे ई को फोर्टीन कैसे कैलकुलेट कर लिया, क्योंकि दोस्तों जब भी हम कोई एक्सप्रेशन, लॉजिकल एक्सप्रेशन दिखाते हैं तो हमारे पास अगर डेसिमल नंबर सिस्टम में जीरो से लेकर के नाइन से दिखा सकते हैं, फिर दस,
फ्लैश टाइप में दोस्तों कितने क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होती थी, सिर्फ और सिर्फ एक क्लॉक पल्स या फिर जीरो क्लॉक पल्स की
TDK sensor solutions are applicable to a variety of technologies ranging from in-vehicle devices to state-of-the-art IoT devices.
ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह एंड पंद्रह, इसको हम ए से दिखाएंगे, इसको बी से दिखाएंगे, इसको सी, इसको डी, इसको ई और इसको एफ से रिप्रेजेंट करते हैं।
It includes motion sensors incorporated in smartphones, angle sensors and temperature sensors installed on automotives, and pressure sensors and hall switches for industrial devices.
एक चीज दोस्तों मैं अब तो यहाँ से आप इसको कैलकुलेट कर लेंगे, आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। जैसे कि ये हो जाएगा दोस्तों कितना, five plus sixteen multiplied by fourteen, sixteen multiplied by अगर फोर्टीन करें दोस्तों यहाँ पे तो आपको
TDK Sensor Solutions.
रिक्वायर्ड होती थी, वो भी आप समझ सकते हैं।
देखने को मिल जाएगा कितना, सिक्सटीन मल्टीप्लाइड बाई फोर्टीन हो जाएगा आपका two two four, two two four plus five equals to two twenty nine, two twenty nine इसका आंसर हो जाएगा।
अगर सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन टाइप की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे दोस्तों कितने क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड हो रही है, N clock pulse की रिक्वायर्ड हो रही है और इसमें ring counter भी यूज होता है। Successive approximation type conversion time uniform for any analog voltage.
टू ट्वेंटी नाइन दोस्तों इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर है, बी इसका राइट आंसर है।
इसका दोस्तों बेनिफिट ये है कि अगर कोई भी एनालॉग वोल्टेज है वो सिर्फ और सिर्फ नंबर ऑफ इनपुट डिजिट पे डिपेंड करता है कि उसका आउटपुट कितने टाइम में आएगा।
तो दोस्तों आपने देखा कि क्वेश्चन का लेवल 2013 के एग्जामिनेशन में इजी टू मॉडरेट था।
Successive approximation type is mostly use in digital circuit to provide interface with microprocessor, ठीक है, to provide micro successive approximation is mostly use in digital circuit to provide interface with microprocessor.
अगर आपने मेरे क्वेश्चंस को फॉलो किया है या फिर आप अगर बेसिक भी जानते हैं तो बहुत ही आसानी से ऐसे क्वेश्चंस का आप आंसर <clears throat> दे सकेंगे। अब अगर दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, तो BSNL JTO lice 2016 के एग्जामिनेशन में पूछा गया है।
वो माइक्रोप्रोसेसर से इंटरफेस करने के लिए नॉर्मली यूज होता है successive approximation type resistor type.
पहला क्वेश्चन दोस्तों क्या पूछा गया है कि which of the following can be called as universal gate.
दोस्तों अभी तक आप लोगों ने देखा जो digital to analogue converter थे, पहला आपने देखा काउंटर टाइप या फिर रैंप टाइप, उसके कितने क्लॉक पल्स यूज होते थे, दो चीज़ें देखी।
Universal gate किसे कहते हैं? अब हमें नहीं लगता कि आपको यहाँ पे कुछ मुझे बताने की ज़रूरत है।
फिर फ्लैश टाइप देखा, फिर आपने देखा सक्सेसिव अप्रॉक्सीमेशन टाइप।
यूनिवर्सल गेट अभी जस्ट मैंने पीछे कवर किया था और बोला था एस टाइप के क्वेश्चंस रिपीट करते हैं और इससे और किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
अब दोस्तों अगर सबसे इंपॉर्टेंट कन्वर्टर की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे analog to digital converter, dual slope integrating type analog to digital converter.
तो दोस्तों यहाँ पे आप आंसर पे डायरेक्ट मत जाइएगा, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ उसको जानने की कोशिश करिएगा।
दोस्तों ये सबसे accurate analog to digital converter होता है।
तो which of the following is called universal gate. तो दोस्तों यहाँ पे कोई डाउट ही नहीं है, नॉर गेट को क्या कहते हैं, यूनिवर्सल गेट कहते हैं, क्योंकि यहाँ देखिए इसी टेबल में मैंने आपको बताया है यूनिवर्सल गेट नॉर और एंड आपका यूनिवर्सल गेट है, इसलिए इसको यूनिवर्सल गेट कहते हैं क्योंकि इससे कोई भी लॉजिकल एक्सप्रेशन आप क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं।
यही रीजन है कि ये डिजिटल वोल्ट मीटर में यूज होता है। डिजिटल वोल्ट मीटर या फिर मल्टीमीटर में इस टाइप के कन्वर्टर यूज होते हैं, dual slope integrating type analog to digital converter. ये बहुत ही एक्यूरेट आउटपुट देता है, लेकिन सबसे स्लोवेस्ट होता है, सबसे स्लो होता है ये और सबसे एक्यूरेट होता है, जिसके कारण ये डिजिटल वोल्ट मीटर में हम इसको यूज करते हैं, dual slope integrating type analog to digital converter.
एंड क्या है, बेसिक गेट्स है, और नॉट क्या है, बेसिक गेट है, एक्सॉर क्या है, स्पेशल पर्पस गेट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, the decimal number equivalent to, इस मतलब ये बाइनरी नंबर दिया हुआ है, इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना है।
इसमें भी आप इसके कुछ पॉइंट्स अगर देखा जाए तो V R slope is always greater than V A slope.
दोस्तों मैं आपको बता दूं ये सब कुछ मैंने कवर किया हुआ है, लेकिन एक चीज मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ।
यहाँ पे आप देख रहे हैं एक इंटीग्रेटिंग सर्किट यूज हो रहा है, ऑप एम्प में आपने पढ़ा होगा एक इंटीग्रेटिंग की यूज हो रहा है।
कि जैसे दोस्तों नंबर यहाँ पे क्या दिया गया है, नंबर दिया गया है वन वन, नंबर दिया गया दोस्तों one one zero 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 one one.
इसमें आपको ज़्यादा पॉइंट जानने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पॉइंट ये पॉइंट जानने की ज़रूरत है कि dual slope integrating type दोस्तों analog to digital converter सबसे accurate analog to digital converter है और ये सबसे slowest analog to digital converter है और यही रीजन सबसे एक्यूरेट होने की वजह से ही ये डिजिटल वोल्ट मीटर्स में यूज होते हैं।
इसका दोस्तों ये बाइनरी में है, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट पूछा गया है, इसका डेसिमल इक्विवेलेंट दोस्तों पूछा गया। सबसे पहले दोस्तों मैं यहाँ पे आपको क्या बताना चाह रहा हूँ उसको जानने की कोशिश करिएगा।
और इसमें दोस्तों कितने नंबर ऑफ क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड ज़रूरत होती है आउटपुट लाने के लिए, सिर्फ और सिर्फ आपको ये याद रखने की ज़रूरत है, ठीक है।
एक्चुअली दोस्तों जो ये बेस होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आगे आपको देखने को मिलेंगे, ध्यान से इसको समझिएगा।
वही पॉइंट आपको इम्पोर्टेंट रहेगा क्योंकि ये सबसे स्लोवेस्ट है और आपको सिर्फ और सिर्फ ये पॉइंट जानना है कि इसमें कितने नंबर ऑफ क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होती है यहाँ पे।
ये जो बेस होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, जनरली जो बेस होता है दोस्तों वो इस चीज को रिप्रेजेंट करता है कि इस नंबर सिस्टम में हम इतने नंबर ऑफ डिफरेंट डिजिट का हम यूज कर सकते हैं, इतने नंबर ऑफ डिफरेंट डिजिट का यूज कर सकते हैं।
और आपको थ्योरी, अगर आप आईएएस का रिटन एग्जामिनेशन देते हैं उसमें आपको थ्योरी की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि यही मोस्टली ये पूछा जाता है। तो अब अगर देखा जाए तो this is the most accurate analog to digital converter among all.
जैसे अगर कोई बेस यहाँ पे दोस्तों टू है, अगर बेस टू है तो इसमें सिर्फ हम दो डिफरेंट डिजिट का यूज कर सकते हैं, जीरो या वन का यूज करते हैं।
All ripple and noise is separated और कंप्रेस्ड बाय कैपेसिटर।
अगर दोस्तों तीन बेस हो तो इसमें हम तीन different digit zero one and two का यूज करेंगे।
कैपेसिटर के थ्रू जितने भी नॉइज है उसको हटा दिया जाता है। Therefore this have more accuracy due to integrator. सिर्फ और सिर्फ इंटीग्रेटर के कारण ये बहुत ही एक्यूरेट।
अगर दोस्तों इसका बेस फोर हो तो इसमें हम जीरो वन टू three चार डिफरेंट डिजिट का यूज करेंगे।
जो number of clock pulse required होते हैं दोस्तों वो कितना होता है, two to the power n plus one.
अगर दोस्तों बेस इसका फाइव हो तो इसमें हम पांच डिफरेंट डिजिट का यूज करेंगे, इसमें हम पांच डिफरेंट डिजिट का यूज करेंगे।
Means अगर दोस्तों three three bit analog to digital converter हम देखें अगर, तो रैम टाइप में या फिर काउंटर टाइप में कितने क्लॉक पल्स की जरूरत पड़ेगी दोस्तों, two to the power three minus one, means कितने क्लॉक पल्स हो गए, सेवन क्लॉक पल्स की जरूरत पड़ेगी।
अगर बेस इसका सिक्स हो तो इसमें दोस्तों हम सिक्स डिफरेंट डिजिट का यूज करेंगे। इस पॉइंट को आप समझने की कोशिश करिएगा। तो जहां पे दोस्तों दो डिजिट का यूज करते हैं उसको क्या बोला जाता है, binary number system बोला जाता है, क्योंकि वहां पे दोस्तों हम लोग दो डिजिट का यूज करते हैं।
तो दोस्तों maximum number of clock pulse कितने रिक्वायर्ड होंगे दोस्तों, two to the power n plus one. तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा था कि रैम टाइप में अगर थ्री बीट है तो सेवन क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होगी।
और अगर दोस्तों वही सिक्सटीन डिजिट का यूज करते हैं, zero one two three four फिर नाइन तक, फिर A B C D E F, sixteen different digit का यूज करते हैं, इसलिए दोस्तों उसको क्या बोला जाता है, हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम बोला जाता है।
फ्लैश टाइप में दोस्तों कितने क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होगी, सिर्फ और सिर्फ वन या जीरो क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होगी कन्वर्जन में। और दोस्तों अगर बात करें सीरियल अप्रॉक्सीमेशन टाइप में तो यहाँ पे एन क्लॉक पल्स में थ्री क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होगी।
और दोस्तों अगर हम आठ डिजिट का यूज करते हैं तो उसे दोस्तों क्या बोलते हैं, ऑक्टल नंबर सिस्टम बोलते हैं।
लेकिन अगर बात करें यहाँ पे डुअल स्लोप की बात करें तो यहाँ two to the power four means आपको यहाँ पे total two to the power four sixteen clock pulse की रिक्वायर्ड होगी।
इस चीज को जानने की आप कोशिश करिएगा। एक चीज दोस्तों आपने यहाँ पे नोटिस की, जो ये बेस है उसकी जो वैल्यू होगी वो हमेशा इन सबसे ज्यादा होगी।
तो आप देख सकते हैं सबसे स्लोवेस्ट हुआ क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड हो रही है। It is the slowest among all application mostly use in digital voltmeter, ये डिजिटल वोल्ट मीटर में यूज होता है।
मतलब ये इसके अंदर जो भी नंबर सिस्टम आप लिखेंगे हमेशा बेस से उसकी वैल्यू क्या होगी, छोटी होगी।
तो दोस्तों ये पॉइंट, ये इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
आपने यहाँ पे देखा जब ये बेस पांच है, इसके अंदर कहीं भी पांच आया नहीं, पांच से छोटी ही नंबर्स आपको देखने को मिले।
काउंटर टाइप में कितने क्लॉक पल्स की रिक्वायर्ड होगी, two to the power n minus one. Flash type में वन, डुअल स्लोप में two to the power n plus one और सीरियल अप्रॉक्सीमेशन में एन क्लॉक पल्स की जरूरत पड़ेगी।
जब यहाँ पे बेस छह आया तो इसके अंदर उससे छोटे ही नंबर आपको देखने को मिले, एक zero one two three five six ही देखने को मिला।
दोस्तों ये था एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर के बारे में और digital to analogue converter के बारे में। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये लेक्चर ज़रूर पसंद आया होगा और कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा जिससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह चैप्टर कितना ईजी और कितना इम्पोर्टेंट है।
एक क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे पूछ देता है कि आ, कौन सा नंबर यहाँ पे गलत लिखा गया है, वो आगे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, वो जेटीओ में पूछा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप इस चीज को, एक चीज को इतना जानिए कि उस नंबर सिस्टम में कितने डिफरेंट डिजिट का आप यूज कर सकते हैं वही बेस हमें बताता है।
दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा होगा कि digital measuring instrument use the following three type of analog to digital converter, ठीक है, dual slope type, counter type and flash type.
तो इसका दोस्तों कन्वर्जन कर लेते हैं। यहाँ पे इसको कन्वर्ज करने के लिए यहाँ two to the power zero into one plus two to the power one into one plus ये जीरो ही हो जाएगा, two to the power two zero, यहाँ से सीधे देख लेते हैं, ये हो जाएगा one two
The current sequence of these converters in Increasing order of order of their speed means fastest to slowest पे इसको अरेंज करना है। ये I S 2001 में पूछा गया है। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि सबसे फास्टेस्ट कौन सा है दोस्तों, फ्लैश टाइप सबसे फास्टेस्ट है।
four eight sixteen thirty two and sixty four.
फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो काउंटर टाइप उसके बाद आता है और डुअल स्लोप सबसे लास्ट में आता है क्योंकि वो सबसे स्लोवेस्ट होता है।
तो जहाँ जहाँ ऐसे ऊपर लिख लेंगे तो sixty four plus thirty two plus two plus one, ये ninety nine, ninety nine इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा।
तो इसका जो दोस्तों ऑर्डर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, three two one is the right answer. तो आप समझ सकते हैं क्वेश्चन कितना इजी है और ये आई ए एस जैसे।
अब आपने देखा जब हमने 90 चलो तो अभी आपने दोस्तों देखा कि इसका रिजल्ट जब 99 आया तो डेसिमल में इसका दोस्तों बेस क्या हो जाएगा, 10 इसका बेस था, 10 इसका बेस था और इधर दोस्तों 99 आया तो आपने देखा कि इसके जो अंदर के डिजिट्स थे ये 10 से क्या थे, कम थे। तो ये चीज यहाँ पे दोस्तों आपको जानने की जरूरत है, ये चीज दोस्तों आपको जानने की जरूरत है। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा कि दोनों क्वेश्चन 2016 के अगर देखें तो इजी टू मॉडरेट था। दोस्तों मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और जेटीओ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, raghuvanshi classes को यूट्यूब पे जाकर के। अगर आप टेलीग्राम से भी जुड़ना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी जाकर के जुड़ सकते हैं और व्हाट्सएप से भी जुड़ना चाहते हैं तो उससे भी जुड़ सकते हैं। अगला, अगला दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है। अगले क्वेश्चन की दोस्तों अगर बात करें यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 17, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे क्लियरली देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 की अगर दोस्तों बात करें तो क्वेश्चन नंबर 17 है, यहाँ पे आप देखेंगे a number system that uses only two two digit, a number system that uses only two digit is called. वो नंबर सिस्टम जो सिर्फ और सिर्फ दो डिजिट का यूज करता है उसे दोस्तों क्या कहते हैं, उसके बारे में यहाँ पे पूछा गया है। तो अभी दोस्तों मैंने आपको बताया कि जिसमें दो डिजिट्स यूज होते हैं या दो सिंबल्स यूज होते हैं उसको दोस्तों क्या कहते हैं, उसको बाइनरी नंबर सिस्टम कहते हैं। इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, बाइनरी नंबर सिस्टम। अभी जस्ट मैंने आपको बताया। एक बार मैं चेक कर लूं कि रिकॉर्डिंग हो रही है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारी दिक्कतें मुझे आ रही हैं, नया हूं इसके लिए शायद मैं अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ। कोई बात नहीं, फिर भी कोशिश करूंगा आपको अच्छे से अच्छे कंटेंट देने की। अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, which of the following is minimum error code. दोस्तों ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है और दूसरे दूसरे वर्डिंग में रिपीट हुआ है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं मिनिमम एरर कोड को और क्या कहते हैं, मिनिमम एरर को दोस्तों और यहाँ पे ग्रे कोड उसे कहते हैं। इसका आंसर तो ग्रे कोड हो जाएगा, ठीक है। और इसको एक चीज और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब आप के मैप की फीलिंग करते हैं या फिर मिनिमम एरर कोड या ग्रे कोड की खासियत क्या होती है दोस्तों कि जो इसके सक्सेसिव डिजिट्स होंगे उसमें सिर्फ और सिर्फ एक बिट का डिफरेंस होता है। लगभग सभी बिट चेंज सेम होते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक बिट का अंतर होता है, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक बिट का अंतर होता है। तो यहाँ पे देखिए देखिए सिर्फ ये चेंज हुआ है और ये भी यहाँ पे वन रहेगा, तब ये जाकर के क्या कहते हैं, इसे मिनिमम एरर कोड कहते हैं। इसी के कारण दोस्तों जो के मैप में फीलिंग होती है वो भी ग्रे कोड में होती है और मिनिमम एरर कोड में होती है। आपने दोस्तों जब के मैप में फिलिंग किया होगा तो zero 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 one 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 zero इस फॉर्म में फिलिंग करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए इसके और इसके बीच में सिर्फ और सिर्फ ये चेंज हुआ है और इसके इसके बीच में दोस्तों देखिए ये सेम है, ये डिजिट सेम है, सिर्फ और सिर्फ ये चेंज हुआ है। और इसके बीच में देखिए देखें दोस्तों तो ये ये सेम है, सिर्फ और सिर्फ ये चेंज हुआ है। मतलब उसके जो सक्सेसिव डिजिट्स होते हैं, अब यहां से भी मिला लें, अगर इधर से भी मिला लें तो इसमें ये जीरो इधर सेम है, जीरो इधर सेम है और सिर्फ और सिर्फ वन यहाँ पे चेंज हुआ है। तो इसके जो सक्सेसिव डिजिट्स होते हैं, मतलब यहाँ कोई नंबर अगर ऐसे ही होगा तो इनके बीच में सिर्फ और सिर्फ वन बिट का डिफरेंस होता है, सिर्फ और सिर्फ एक बिट का अंतर होता है। इसके कारण दोस्तों इसको मिनिमम एरर कोड कहा जाता है और मिनिमम एरर कोड को ही क्या कहते हैं, ग्रे कोड कहते हैं। मिनिमम एरर कोड को ही ग्रे कोड कहते हैं। एक एक्सेस थ्री से कोड क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि से, ये ये जो एक्सेस थ्री कोड होते हैं ये सेल्फ कॉम्प्लीमेंटेड कोड हो, कोड होते हैं, मतलब ये खुद के कॉम्प्लीमेंट होते हैं, इसलिए इसको दोस्तों क्या बोलते हैं, एक्सेस थ्री कोड बोला जाता है या सेल्फ कॉम्प्लीमेंटेड कोड बोला जाता है। तो ये चीज यहां से दोस्तों पूछा जा सकता है। अब अगर दोस्तों ऑक्टल कोड की थोड़ी सी बात कर ले तो ऑक्टल कोड में इसके बेस आठ होंगे और इसमें zero one two three four five six seven तक यहाँ पे आठ डिफरेंट सिंबल्स का यूज करते हैं इसके रिप्रेजेंटेशन में। ठीक, मैं आशा करता हूं कि यहां तक आपको क्लियर होगा। अगले क्वेश्चन की बात करें, question number sixty, S R flip flop can be converted to T type of flip flop. S R flip flop को टी फ्लिप फ्लॉप में आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं? तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर ये एस आर फ्लिप फ्लॉप है, अगर ये एस और आर फ्लिप फ्लॉप है तो इसको या इसके आउटपुट Q and Q bar होते हैं, तो इसको टी फ्लिप फ्लॉप में कन्वर्ट करना होता है तो जनरली Q बार को R से कनेक्ट कर देते हैं और Q को S से कनेक्ट कर देते हैं, तो ये दोस्तों टी फ्लिप फ्लॉप में हो जाता है। अब दोस्तों मैं थोड़ा सा यहाँ से कुछ क्वेश्चन किस टाइप के पूछे जा सकते हैं उसके बारे में दोस्तों आपको मैं बताना चाहूंगा। टी फ्लिप फ्लॉप दोस्तों इसे इसका full form toggle flip flop भी बोलते हैं।
जो वन बिट को स्टोर करने के लिए यूज होता है। और बेसिकली ये वन को जीरो, जीरो का वन, मतलब अगर इसके इनपुट पे वन देंगे तो यहाँ पे आकर के ये अगले क्लॉक पल्स में सेव होगा, फिर आउटपुट हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। अगर जीरो देंगे तो अगले क्लॉक पल्स में यहाँ पे आकर के सेव होगा और आउटपुट हमें वन मिलेगा, मतलब टॉगल कर देता है, इन्वर्ट कर देता है। ये टी फ्लिप फ्लॉप की खासियत है। अगर अगला फ्लिप फ्लॉप की बात करें दोस्तों, डी फ्लिप फ्लॉप, जिसे दोस्तों यहाँ पर जिसका इनपुट डी होता है, output Q and Q bar होता है। इसको दोस्तों डी फॉर डिले होता है, D for delay flip flop के भी नाम से जानते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ वन बिट को स्टोर करने के लिए यूज होता है। और बेसिकली ये वन बिट को स्टोर करने के लिए यूज होगा, और या फिर आप कह सकते हैं डिले प्रोवाइड करने के लिए यूज होता है वन क्लॉक पल्स का। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये सारी चीजें आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली हैं। ये सारी चीजें दोस्तों आपको मेरे चैनल पे आप यहाँ पे देखेंगे तो अगर हम बात करें फ्लिप फ्लॉप्स की, तो फ्लिप फ्लॉप को दोस्तों मैंने ये सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट में आता है, तो मैंने सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट और कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट सबको बहुत ही अच्छे से बताया है। कॉम्बिनेशनल सीक्वेंशियल सब में, सॉरी ये कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट में आता है, ये कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट में आता है। तो ये बहुत ही अच्छे से दोस्तों मैंने यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे से सभी क्लास को मैंने कवर किया हुआ है। तो आप एक बार जा करके उन क्लासेस को जरूर देखिए। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सब कुछ बहुत ही अच्छे से बेसिक डिफरेंस क्या होता है सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट और कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट के बीच में, फ्लिप फ्लॉप की क्लॉक पल्स क्या होते हैं, रेस अराउंड कंडीशन कब अकर होती है, रजिस्टर, फ्लिप फ्लॉप्स बहुत ही अच्छे से बताया है। तो एक बार जा करके आप उसे दोस्तों जरूर देखिएगा, ठीक है दोस्तों, एक बार उसे आप जरूर जा करके देखिएगा, आपको सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मैं यहाँ पे कोशिश ये कर रहा हूं कि एक क्वेश्चन से और किस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, इसके लिए थोड़ा वीडियो लेंदी हो सकता है, लेकिन आपके लिए पूरा नॉलेजेबल और बहुत ही लाभदायक रहेगा, ये मेरा वादा है आपसे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो रजिस्टर इज अ, रजिस्टर क्या है दोस्तों, तो रजिस्टर एक टेम्पररी स्टोरेज यूनिट है जो सीपीयू में होता है, जिस, जिसका काम डेडिकेटेड या फिर कोई जनरल पर्पस काम करने के लिए यूज होता है, ठीक, ये रजिस्टर का काम होता है। ये डेटा स्ट्रक्चर का भी क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन मैंने इसको डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में ले लिया क्योंकि फ्लिप फ्लॉप से भी क्या बनाए जाते हैं, रजिस्टर्स बनाए जाते हैं, इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 62, क्वेश्चन नंबर 62 क्या है, which of the following expression is the sum of product form. पहले इसका वर्डिंग देखिए, सम ऑफ प्रोडक्ट, मतलब इसमें क्या हुआ होगा, सम का प्रोडक्ट हुआ होगा। तो यहाँ पे देखिए ये सम है, इसका प्रोडक्ट हो रहा है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये इसका। और अगर इसकी बात करें दोस्तों, ये क्या है, पीओएस फॉर्म, मतलब product of sum, product ऑफ सम, ठीक, प्रोडक्ट के सम हुए हैं, ठीक, प्रोडक्ट के क्या हुए हैं, सम हुए हैं, ठीक। तो ये पीओएस फॉर्म में। अगला question, question number 63, digital circuit mostly uses, digital circuit mostly क्या यूज करते हैं? तो दोस्तों डायोड और बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर बीजेटी का यूज होता है डिजिटल सर्किट में। जनरली दोस्तों हमको पता है कि डिजिटल सर्किट क्या होते हैं, बाइनरी में काम करते हैं, जीरो या वन को रिप्रेजेंट करने के लिए या स्टोर करने के लिए काम होता है। और हमको दोस्तों ये भी पता होगा जब डायोड है वो फॉरवर्ड बायस में एज अ शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है इन फॉरवर्ड बायस, और ये रिवर्स बायस में एज अ ओपन सर्किट की तरह काम करता है। तो जब ये फॉरवर्ड बायस में काम करता है मतलब ये इस समय वन को स्टोर किया हुआ है, और रिवर्स बायस में काम करता है तो मतलब इस समय ये जीरो को स्टोर किया हुआ है। सेम अगर दोस्तों बीजेटी की बात करें, सेम अगर दोस्तों यहाँ पे बीजेटी की बात करें तो ये कट ऑफ रीजन में, कट ऑफ रीजन में क्या होती है, ऑफ होती है, मतलब जीरो को स्टोर करती है। सेचुरेशन या फिर एक्टिव रीजन में ये ऑन होती है, मतलब ये वन को स्टोर करती है। इसलिए दोस्तों बेसिकली जो लॉजिक गेट्स होते हैं या फिर डिजिटल सर्किट्स होते हैं वो डायोड या फिर बाइपोलर ट्रांजिस्टर से बेसिकली बने होते हैं या बनते हैं। अब अगर दोस्तों अगले क्वेश्चंस की बात करें यहाँ पे, तो ये क्वेश्चन नंबर 63 तक यहाँ पे कवर हो गया। ये क्वेश्चन सारे 2016 के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन का लेवल इजी टू मॉडरेट है। अगर आपने मेरे क्लास को देखा होगा तो आप बहुत ही आसानी से इसको कर सकेंगे। अब मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जब भी ये ब्लू लाइन आएगी तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जाकर के यूट्यूब पे ज़रूर सब्सक्राइब करें ऐसे ही कंटेंट पाने के लिए। अब अगर दोस्तों अगले क्वेश्चंस को देख लें तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि अगला क्वेश्चन की बात करें यहाँ पे, तो अगले क्वेश्चन में यहाँ पे question number, question number sixty four, question number दोस्तों 64 यहाँ पे अगर देखें तो क्वेश्चन नंबर 64 दोस्तों क्या कहता है, question number 64 decimal number 1 to 7 may be represented by, decimal number 1 to 7 may be represented by, ये दोस्तों हेक्साडेसिमल नंबर में कन्वर्ट करने के लिए बोला जा रहा है। तो आप अगर मेरी क्लास को अगर यहाँ पे मैं कन्वर्ट करने लगूंगा तो काफ़ी लेक्चर लेंदी हो जाएगा, इसीलिए इसका राइट आंसर डी। एक बार आप इसे कन्वर्ट करके बहुत ही आसानी से देख लीजिए, मेरे क्लास को फॉलो कर लीजिएगा, आप बहुत ही आसानी से इसे कर सकेंगे, या फिर आपको आता भी होगा डेसिमल से हेक्साडेसिमल या फिर बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए। अगला half adder, a half adder has, generally दोस्तों हाफ एडर में दो इनपुट्स होते हैं, दो आउटपुट्स, दो इनपुट दो डिजिट हो जाएंगे, दो आउटपुट आपको सम और कैरी के फॉर्म में मिलता है। सम का एक्सप्रेशन हो जाता है ए एक्सॉर बी और कैरी का एक्सप्रेशन हो जाता है ए बी बार, ये हाफ एडर हो जाता है। और अगर फुल एडर की बात करें दोस्तों, फुल एडर की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों तीन इनपुट्स हो जाते हैं, तीन input A B C, output इसके दो रहते हैं, सम एंड कैरी रहते हैं। तो दोस्तों हाफ एडर का यहाँ पे दो इनपुट्स और दो आउटपुट, मैंने बहुत ही अच्छे से ये दोस्तों कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट में आप लोगों को बताया हुआ है। कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट किसे कहते हैं? उसे कहते हैं जिस जो जिसका प्रेजेंट आउटपुट सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट इनपुट पे डिपेंड करता है, ठीक। इस जैसे कि multiplexer, decoder, encoder, half adder, full adder, ये सब कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट है। अब सीक्वेंशियल की बात करें तो सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट वो लॉजिक सर्किट्स होते हैं जिसका जो आउटपुट है वो प्रेजेंट इनपुट पे तो डिपेंड करता ही करता है और पास्ट आउटपुट पे भी डिपेंड करता है। जैसे कि फ्लिप फ्लॉप्स, रजिस्टर, ये सब क्या हो जाते हैं सीक्वेंस। बहुत ही अच्छे से बताया है, एक बार जा करके जरूर देख लीजिएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 66, ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। In which of the following base system 1 2 3 is not a valid number. जैसा कि दोस्तों मैंने अभी आपको पीछे ही बताया था, अगर कोई नंबर 1 2 3 है तो इसका जो बेस होगा हमेशा इन डिजिट से क्या होंगे, बड़े होंगे। मतलब इसका जो बेस हो सकता है वो 4 हो सकता है या फिर 5 हो सकता है, 6 हो सकता है, 7 8 ये हो सकता है, लेकिन 4 से छोटा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसके अंदर एक डिजिट 3 आई हुई है, 3 आई हुई है मतलब इसका जो बेस होगा हमेशा इससे तो बड़ा ही होगा। तो यहां पे अगर देखा जाए तो 1 2 3 not a valid base, तो हमेशा मैंने क्या बताया, बड़ा ही होगा, बराबर भी नहीं होगा। तो base 3 is a right answer, ये नहीं हो सकता। ये 8 हो सकता है बेस इसका, 16 हो सकता है, 10 हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे 172 अगर देखें तो 172 का जो बेस है दोस्तों वो कभी भी 7 या उससे छोटा नहीं हो सकता हमेशा, क्योंकि इसमें मैक्सिमम डिजिट कौन सी है, 7 है, इसकी जो बेस है 8 9 10। वही दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे बताने की कोशिश की थी कि अगर किसी का बेस इतना है तो उसको कैसे आप उसका क्या हो, यही चीज मैंने आपको यहाँ पे बताने की कोशिश की, जिसका आपने यहाँ पे क्वेश्चन देख लिया। दोस्तों आप देख रहे हैं, अगर आपने मेरे लेक्चर्स को सही से फॉलो किया है तो बहुत ही आसानी से ऐसे क्वेश्चंस का आंसर, ये थोड़ा ट्रिकी और दिमाग वाला क्वेश्चन था, थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाना था। अगला क्वेश्चन, बाइनरी कोड को डेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो सॉरी डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करना है। अब यहीं पे देखिए दोस्तों, इसमें एक 5 आया हुआ है, तो इसका जब भी जो बेस होगा दोस्तों 6 7 8 9 10 या उसके ऊपर हो सकते हैं, लेकिन 5 से नीचे, 5 या 5 से नीचे कभी भी इसका बेस नहीं होगा, तो इसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। अगला question, question number 68, NAND gate is called universal logic gate element because. देखा आपने, मैंने पीछे ही बताया यूनिवर्सल लॉजिक गेट के बारे में कि क्यों इसको यूनिवर्सल लॉजिक गेट कहते हैं और कितने यूनिवर्सल लॉजिक गेट होते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मिनिमम टेक्निक।
All logic function can be realised by NAND gate alone, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, आप देख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया कि कौन कौन से टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है जिससे क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना है और रिपीट भी हुए हैं। अगला क्वेश्चन की अगर दोस्तों हम बात करें यहाँ पे, तो अगला क्वेश्चन है the Boolean function, the Boolean, the number of Boolean function that can be generated by n variables, ये हो जाता है two to the power two power n, two to the power two to the power n हो जाता है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। बाईस एन नहीं होता, ये होता है two to the power two to the power n, ठीक, ये होते हैं। ठीक, अभी देखिए excess three code is known as, मैंने आपको पीछे ही बताया ये सेल्फ कॉम्प्लीमेंटिंग कोड होते हैं। अभी पीछे ही मैंने आपको बताया था कि जो ग्रे कोड होता है वो मिनिमम एरर कोड होता है और excess three code self complemented code होता है। ये आप यहाँ पे क्लियरली इस चीज को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, why do the D flip flop receive its designation, designation, designation और नोमेनक्लेचर एज डेटा फ्लिप फ्लॉप, मतलब उसको डेटा, डेटा फ्लिप फ्लॉप क्यों कहते हैं या फिर D flip flop, delay flip flop क्यों कहते हैं? मैंने पीछे ही बताया आपको, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ सिंगल बिट को स्टोर करता है और डिले प्रोवाइड करता है इसके लिए। तो due to its capability to transfer the data into flip flop, ठीक, आप उसको डेटा ट्रांसफर का यहाँ पे क्या मतलब है कि डेटा में मतलब कोई छेड़खानी नहीं करेगा, वो डेटा में कोई भी छेड़खानी नहीं करेगा, जैसा डेटा है वैसा आउटपुट पे देगा, सेम आउटपुट पे देता है, सिर्फ और सिर्फ एक क्लॉक पल्स का डिले प्रोवाइड करने के लिए इसको यूज करते हैं। Is use to store data in register. अब भी देखिए यहाँ पे clearly same question D flip flop, मैंने पीछे भी बताया डी फ्लिप फ्लॉप से रिलेटेड, तो आप यहाँ पे देखिए कि D flip flop, D flip flop is use to store data in register, D flip flop is use to store data in register और प्रोवाइड डिले। ये क्यों स्टोर करता है? क्योंकि दोस्तों सेम डेटा जो आप इसके इनपुट पे देंगे वही वो आउटपुट पे देता है, सेम, इसमें कोई भी छेड़खानी नहीं करता। वही टी फ्लिप फ्लॉप की बात करें तो जीरो दोगे तो आप वन मिलेगा, वन दोगे तो जीरो मिलेगा। जेके फ्लिप फ्लॉप में भी दिक्कत है और ये फिर आपका आर एस फ्लिप फ्लॉप में भी दिक्कत है। एंड ऑक्टल नंबर सिस्टम, अब ये ऑक्टल नंबर सिस्टम है मतलब टू थ्री सेवन अगर नंबर है तो मैंने आपको क्लियरली बताया इसका बेस दोस्तों कभी भी सात नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम डिजिट आपको सात देखने को मिल गई है, सात से बड़ा होगा तो ऑक्टल नंबर सिस्टम पहले ही बोल दिया है, इसलिए यहाँ पे आठ हो जाता है। अगर दोस्तों यहाँ पे अगर ये बोलता an octal number system two three eight, तो ये नंबर ही ऑक्टल में नहीं है, ये नंबर ही ऑक्टल में नहीं है, सीधे स्टेटमेंट ही गलत हो जाता। तो टू थ्री सेवन दिया गया है, इसको दोस्तों ऑक्टल से बाइनरी में करना है तो ये यहाँ पे तीन तीन का पेयर बना लेते हैं, zero one zero zero one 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 one, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, सी नहीं है भाई, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, फिर से नीली लाइन आई तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जाएं और ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपना प्यार लाइक से लाइक बटन दबा के मुझे ज़रूर दें। अगला दोस्तों, अगला क्वेश्चन 2015-16 में आई थिंक ये सेम क्वेश्चन जो हमने पीछे डिस्कस किया वही सेम सारे सेम क्वेश्चन है। The output of OR gate is one. Output OR gate का आउटपुट वन कब होता है? जब इसके सभी इनपुट्स क्या होते, कोई भी एक इनपुट क्या हो जाए, वन हो जाए, तो इसका आउटपुट क्या हो जाता है दोस्तों, वन हो जाता है। ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि output of OR gate, OR gate का अगर दोस्तों ट्रूथ टेबल देखा जाए, A B Y zero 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 one one zero one one इस जीरो वन वन वन, तो आपने देखा अगर कोई भी इनपुट एक वन है या फिर दोनों सभी इनपुट वन है तो आउटपुट क्या आ जा रहा है, वन आ जा रहा है। तो if either or both input are one, ठीक। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखें यहाँ पे, तो अगला क्वेश्चन दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे, NAND gate is called universal gate because, ये क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। फिर से अगले, अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आप देखिए, K map is use for the purpose of, मैंने पहले ही आपको बताया के मैप क्यों यूज करते हैं। के मैप इसलिए यूज करते हैं, मिनिमाइजेशन के लिए यूज करते हैं बुलियन एक्सप्रेशन को, और मिनिमाइजेशन क्यों करते हैं सब कुछ दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब ये is use to store data in register D flip flop. अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात करें यहाँ पे, अगले क्वेश्चन की, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ, सेम वही आप देखेंगे, सेम वही देखेंगे नंबर की, इस नंबर को बाइनरी में डेसिमल में कन्वर्ट करना है, 99 आंसर आया था। ये भी zero one binary number system है। Number system use only two digit zero या वन, इसलिए इसको बाइनरी नंबर सिस्टम कहते हैं। ये पूरा पेपर ही रिपीट है। अब आप देखेंगे डिजिटल सर्किट मोस्टली यूजेस, मैंने क्लियरली आपको बताया था डिजिटल सर्किट क्या यूज करते हैं। हाफ एडर है आउटपुट, ये भी हम लोगों ने देखा था। अब देखते हैं दोस्तों 2019 का पेपर, अब तक का सबसे टफेस्ट पेपर 2019 का पेपर माना जाता है, जिसमें बहुत ही कम लड़के पास आउट हुए थे। लेकिन इसमें भी दोस्तों क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। आप बस मेरे चैनल पे बने रहिए, मैं सब कुछ आपको दिखाने वाला हूं। अब यहाँ पे देखिए पहला ही question, excess three code is also known as, excess three code को और क्या बोलते हैं, मैंने आपको पीछे ही बताया, एक्सेस थ्री कोड को सेल्फ कॉम्प्लीमेंटिंग कोड बोलते हैं, ठीक। अगला, if x y equals to zero then x x y equals to zero दिया है, एक्स एक्स नॉर वाई की वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पे ए एक्स नॉर वाई की वैल्यू हो जाती है, अगर एक्स वाई इनपुट है तो x bar y bar plus x into y, ठीक, ये हो जाता है। तो इसकी वैल्यू जीरो दी गई है, तो आउटपुट सिर्फ क्या बचेगा, एक्स बार वाई बार, ये इसका x bar y bar right answer आ जाएगा। A combinational logic circuit, combinational logic circuit क्या होते हैं दोस्तों, combinational logic circuit does not contain flip flop.
Does not contain flip flop, same वही दोस्तों मैंने अभी जस्ट बताया कि फ्लिप फ्लॉप ये कॉम्बिनेशनल और सिक्वेंशियल के बीच में आपको डिफरेंस बताया। तो सिक्वेंशियल और कॉम्बिनेशनल, कॉम्बिनेशनल में क्या होता था दोस्तों कि उसका जो आउटपुट है वो प्रेजेंट इनपुट पे ही डिपेंड करता था, जैसे कि डिकोडर, इनकोडर, मल्टीप्लेक्सर, इन सब के बारे में बताया था। और जो सिक्वेंशियल लॉजिक होता है वो फ्लिप फ्लॉप, रजिस्टर ये सब होते हैं, तो does not contain flip flop, ठीक, ये कॉम्बिनेशन होता है। सही जवाब है। Minimum number of flip flop are required for a mod 12 ripple counter. Gate level के क्वेश्चन है। Mod 12 ripple counter minimum number of flip flop n should be greater than और equals to log base to 12। इसका आंसर आ जाएगा 4। 4 इसका दोस्तों क्या आ जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। 4 इसका दोस्तों क्या हो जाएगा, राइट आंसर आ जाएगा। ये नंबर में लेते हैं इसलिए दोस्तों 4 इसका यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा, ठीक। अगला टीटीएल यूजेज, टीटीएल का फुल फॉर्म याद कर लीजिए, transistor transistor logic, transistor transistor logic, ये लॉजिक फैमिली से बिलोंग करते हैं और ये मल्टी इमीटर ट्रांजिस्टर को यूज करते हैं, मल्टी इमीटर। ये सब कुछ दोस्तों मैंने अपने क्लास में कवर कराया हुआ है। अब मैंने जो क्लास रिकॉर्ड किए हैं वो पहले के रिकॉर्ड किए और ये बाद में ये सब पेपर हुए हैं। तो आप अगला क्वेश्चन दोस्तों देखें, the input transistor Q1 of TTL gates act like. Transistor transistor logic का जो इनपुट ट्रांजिस्टर होता है वो किसकी तरह बिहेव करता है, तो वो दोस्तों एंड गेट की तरह बिहेव करता है। किसकी तरह, एंड गेट की तरह बिहेव करता है। तो ये दोस्तों अब तक का सबसे टफेस्ट पेपर था BSNL JTO लाइस 2019 में, जिसके आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन इतने आसानी से कर लिए, बहुत ही आसानी से कर लिए। तो आप बस बने रहिए, सारे समाधान आपको मेरे चैनल पे मिलने वाला है। फिर से ब्लू लाइन आई तो मैं आपको यही कहूँगा, नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों देख लेते हैं, अभी जो रिसेंट में ही हुआ BSNL JTO लाइस 2021, 2021 जो अभी पेपर हुआ है उसके बारे में बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देखिए, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, पहला क्वेश्चन कह रहा है in which region a transistor act as a open switch. मैंने पीछे ही आपको बताया ट्रांजिस्टर ओपन की तरह कब बिहेव करेगा, कट ऑफ रीजन में, कट ऑफ रीजन में क्या करेगा, ओपन की तरफ बिहेव करता है। और डायोड की बात करें तो रिवर्स बायस में, रिवर्स बायस में ओपन की तरफ बिहेव करता है। फिर यहाँ पे अगर बात कर ले सेचुरेशन या एक्टिव रीजन की, तो इन दोनों में दोस्तों क्या करते हैं वो ऑन स्विच की तरह बिहेव करता है। डिपेंड करता है कि वो फेट है, फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर है कि बाइपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर है। अगला question, which of the statement is correct, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैंने आपको बताया था नैंड और नॉर गेट के बारे में, जो यूनिवर्सल गेट होते हैं वो कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करते हैं लेकिन एसोसिएटिव लॉ को फॉलो नहीं करते। ये चीज़ आप यहाँ पे देख लीजिए, ये इसकी एक प्रॉपर्टी है नैंड और नॉर की। तो यहाँ पे आप देखेंगे और बेसिक गेट सारे आ, लॉज को फॉलो करते हैं। तो यहाँ पे डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। K map is used, K map is used, आप देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि नहीं हुआ है? बिल्कुल हुआ है। 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है और 2021 में ये क्वेश्चन फिर से पूछा गया है। To minimise the number of gates in digital circuits, minimization के लिए यूज होता है। मिनिमाइजेशन क्यों करते हैं वो भी मैंने आपको बताया हुआ है। अगला क्वेश्चन बात करें, ये भी क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 95 रिपीट हुआ है कि नहीं हुआ है? बिल्कुल हुआ है। In each successive code differs from its preceding code by a single bit only, then it code is called grey code कहते हैं। ग्रे कोड या फिर मिनिमम एरर कोड उसे बोला जाता है। मैंने पीछे ही आपको बताया कि अगर कोई डिजिट उसका जो सक्सेसिव डिजिट से सिर्फ एक बिट से अंतर हो, सिर्फ एक बिट से अंतर हो, तो वो उसको दोस्तों क्या कहेंगे? मिनिमम एरर कोड या फिर ग्रे कोड कहा जाता है। फिर से दोस्तों ब्लू लाइन आ गई तो मैं आपसे यही कहूँगा सब्सक्राइब जरूर करिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपनी राय मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा ताकि मैं उसे कोशिश करूं अगले लेक्चर से इम्प्लीमेंट करने की। अगला क्वेश्चन ये भी रिपीट हुआ है, देख लीजिए question number 96, choose the correct statement in connection with logic gate. XOR is universal gate, नहीं भाई ये स्पेशल पर्पज गेट है। एक्सनॉर इज बेसिक गेट, नहीं भाई ये भी क्या है, special purpose. XOR is derived gate, बिल्कुल सही बात है। और एक्सॉर इज बेसिक गेट, बिल्कुल गलत बात है। डिराइव्ड गेट या फिर स्पेशल पर्पज गेट या फिर अरिथमेटिक एंड लॉजिकल गेट, ये आप एक्सॉर गेट को मान सकते हो या फिर स्टेयर केस को मान सकते हो। Fan in fan out are the characteristics of, ये आप जब लॉजिक फैमिलीज पढ़ेंगे तो उसमें जो आरटीएल है, resistor transistor logic, ECL emitter coupled logic, इन सब में दोस्तों आप फैन इन फैन आउट एक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, किसकी, लॉजिक फैमिलीज की एक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। अगले क्वेश्चन की बात करें, according to IC fabrication process logic families can be divided into two broad categories as, दो ब्रॉड कैटेगरीज उसकी क्या है दोस्तों, ब्रॉड कैटेगरीज की बात, ये तो सब कैटेगरीज है, लेकिन broad categories using bipolar, using MOS, ये इसकी ब्रॉड कैटेगरीज हो जाती है। डीकोडर क्या है, अभी जस्ट मैंने आपको पीछे बताया था, decoder, multiplexer, half adder, full adder, ये सब क्या है, कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट है। कॉम्बिनेशनल लॉजिक सर्किट इसलिए है दोस्तों, इसका जो आउटपुट है वो सिर्फ और सिर्फ इनपुट पे डिपेंड करता है। वहीं बात कर ले सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट की, तो सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट में इसका जो आउटपुट है वो प्रेजेंट इनपुट पे तो डिपेंड करता ही करता है, साथ में ये प्रीवियस आउटपुट पे भी डिपेंड करता है, इसलिए इसको सीक्वेंशियल लॉजिक सर्किट बोलते हैं, जिसे फ्लिप फ्लॉप और ये सारे इस कैटेगरी में आते हैं। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात करें उसके पहले शायद मुझे ब्लू लाइन दिख रही है, मुझे दिख रही है ब्लू लाइन, तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो आपके स्क्रीन पे क्लियरली देख रहा होंगे आप, कि minimum number of NAND gate required to implement sum in half adder. Sum in half adder मैंने पीछे ही बताया था कि NAND and NOR universal gate है, उससे आप कुछ भी डिजाइन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कुछ भी डिजाइन कर सकते हैं, कोई भी लॉजिकल एक्सप्रेशन डिजाइन कर सकते हैं, कोई भी सीक्वेंशियल कॉम्बिनेशनल सर्किट डिजाइन कर सकते हैं। तो मैंने अभी हाफ हाफ एडर के केस में आपको बताया था, इसका जो सम का एक्सप्रेशन होता है ए प्लस बी, तो इसको बनाने के लिए कितने नैंड गेट की ज़रूरत पड़ती है? तो दोस्तों इसको बनाने के लिए आपको चार नैंड गेट की ज़रूरत पड़ती है। इसको बनाने के लिए दोस्तों आपको कितने नैंड गेट की ज़रूरत पड़ती है? इसको बनाने के लिए आपको चार नैंड गेट की ज़रूरत पड़ती है, चार नैंड गेट की ज़रूरत पड़ती है इस एक्सप्रेशन को बनाने के लिए। सॉरी, यहाँ से इनपुट आएगा, यहाँ से इनपुट आएगा, ये इसका आउटपुट इधर। चार नैंड गेट की ज़रूरत पड़ती है इस एक्सप्रेशन को बनाने के लिए। और सेम दोस्तों आपको एक्सनॉर की बात करें तो इसको भी बनाने के लिए चार गेट की जरूरत पड़ती है। A multiplexer is logic circuit design to switch. Multiplexer क्या होता है? मल्टीप्लेक्सर को मेनी टू वन भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें दोस्तों कई सारे इनपुट्स होते हैं, सिंगल आउटपुट में कन्वर्ट करता है, या फिर इसे दोस्तों parallel to parallel to serial converter भी बोला जाता है। तो मल्टीप्लेक्सर क्या होता है? सिंगल आउटपुट होगा और सेवरल इनपुट भी इसका राइट आंसर होगा। अब अगर अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, देख लीजिए ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि नहीं, बिल्कुल रिपीट हुआ है। The fastest type of analog to digital converter, मैंने पहले ही बताया था पैरेलल कंपैरेटर टाइप। ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, बिल्कुल होते हैं। और अगर मेरे क्लास को आपने किया है, अटेंड किया है, तो आप सारे क्वेश्चंस का आंसर बहुत ही आसानी से दे सकेंगे। तो दोस्तों ये थे BSNL JTO lice के प्रीवियस ईयर के पेपर से डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का क्वेश्चन। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के ये सारे क्वेश्चंस थे और आपने देखे कितने आसानी से आपने सारे क्वेश्चंस का आंसर दिया, नहीं दिया कोई बात नहीं, एक बार आप मेरे क्लास को देख लीजिए, एक बार आप मेरे सारे क्लास को मेरे यूट्यूब चैनल पे जा करके देख लीजिए, आप सारे क्वेश्चंस का आंसर बहुत ही आसानी से दे सकेंगे। मैंने सब कुछ अपने चैनल पे बताया हुआ है, सभी सब्जेक्ट को मैंने कवर किया हुआ है। एक बार जाइए आप मेरे क्लास को देखिए, उसके बाद आइए इस लेक्चर को देखिए, आप बहुत ही आसानी से सारे आंसर को कर सकेंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को ये क्लास पसंद आया होगा। तो प्लीज़ दोस्तों इसे लाइक ज़रूर करिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और उनके साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा जो इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।